Hello students, welcome to Concept Booster class. So आज हम क्या पढ़ेंगे? Face value, place value and expanded form, जो कि हमने किस चैप्टर में पढ़ा है? नंबर्स में। सो, अभी हम क्या देखते हैं, यहाँ पे मैंने आपके लिए क्या लिखा है, एक टेबल बनाई है, उसमें हमारे लिए क्या लिखा हुआ है, ones, tens, hundred, thousand, ten thousand. हम लोग बोलते हैं, हम लोगों ने नंबर नेम्स भी लिखे हैं, उसमें भी हमें देखना पड़ता है ones, tens, hundred, thousand, ten thousand, commas लगाने के लिए भी देखना होता है और नंबर नेम लिखने के लिए भी देखना होता है। सो, सबसे पहले मैं यहाँ पे क्या लिखती हूँ, एक एग्जाम्पल लिखती हूँ। मैंने यहाँ पे फॉर एग्जाम्पल लिखा two four six nine eight. So अब हम यहाँ पे क्या देखेंगे, हमने यहाँ पे लिखा two four six nine eight. इस नंबर को मैं यहाँ लिखती हूँ two four six nine eight. अगर हमें इसमें नंबर नेम लिखना होता है तो हम क्या लिखते हैं, वंस, टेंस, हंड्रेड। हंड्रेड्स के बाद हम यहाँ क्या लगाते हैं, कोमा पुट करते हैं, देन थाउजेंड, टेन थाउजेंड। उसके बाद हम क्या देखते हैं, ये हम लोगों को ना तो इंटरनेशनल नंबर सिस्टम में बताया है ना ही इंडियन नंबर सिस्टम में, हम इसको नहीं बता सकते। क्यों? क्योंकि टेन थाउजेंड तक तो दोनों में सेम होता है। सो हम इसको क्या बोल सकते हैं, twenty four thousand six hundred ninety eight. अभी हम क्या देखेंगे, आज जो हमारा टॉपिक है उसमें क्या देखेंगे, face value, place value and expanded form. सबसे पहले हम देखते हैं face value and place value. सबसे पहले तो मैं आपको एक चीज़ बता देती हूँ कि जो फेस वैल्यू होती है, the number itself is known as its face value. Means अगर कोई भी नंबर की आपसे फेस वैल्यू पूछी जाती है तो वही नंबर हमें लिखना होता है आंसर में। जैसे मैंने आपको अगर यहाँ पे, हमें यहाँ पे कुछ भी नंबर नहीं, यहाँ पे हमें गिवन नहीं है, हम लोग उस नंबर में से लेते हैं। फॉर एग्जांपल फाइव, अगर मैं आपसे पूछती हूँ फेस वैल्यू ऑफ फाइव, तो फेस वैल्यू ऑफ फाइव क्या होगी, फाइव ही होगी। वहाँ पे हमें, यहाँ पे हमें डिजिट देखने की ज़रूरत नहीं पड़ी यहाँ पे। क्यों? क्योंकि जो नंबर बोली जाती है उसकी जो फेस वैल्यू होती है वो वही डिजिट ही होती है। सो हम यहाँ पे बोल सकते हैं, मैंने यहाँ पे लिखा, देखो मैं यहाँ पे आपको बताती हूँ face value and place value. हम लोग क्या देखेंगे यहाँ पे, डिफरेंस भी देखेंगे। ओके, सो सबसे पहले हम क्या देखते हैं यहाँ पे, face value of two. So मैं यहाँ पे बताती हूँ, face value of two is two, then face value of four is four, face value of six is six, face value of nine is nine and face value of eight is eight. हमने क्या देखा यहाँ पे कि जो फेस वैल्यू होती है, जो नंबर होता है वही उसकी क्या होती है, फेस वैल्यू होती है। वैसे हमने यहाँ पे देखा, क्या देखा, face value of two is two, face value of four is four, face value of six is six, face value of nine is nine and face value of eight is eight. So ये हमने क्या देखा अभी तक, फेस वैल्यू। अब हम क्या देखते हैं, अब हम देखते हैं प्लेस वैल्यू। प्लेस वैल्यू में क्या होता है बेटा, प्लेस वैल्यू में होता है कि जो नंबर होता है वो उसको हमें किससे मल्टीप्लाई करना होता है, जिस प्लेस पे वो होता है, ठीक है ना। हमें डिजिट को किससे मल्टीप्लाई करना होता है, वैल्यू ऑफ प्लेस। मीन्स देखो अभी मैं आपको एग्जांपल के लिए बताती हूँ, यहाँ पे एट है, एट कौन सी प्लेस पे, हमने यहाँ देखा वंस, एट कौन सी प्लेस पे है, वंस। तो मैं क्या बोल सकती हूँ, एट तो हमारा क्या हो गया? डिजिट हो गया, और उसको हम किससे मल्टीप्लाई करेंगे? वन, बिकॉज वन क्या है? ये तो डिजिट है, ये value of place. So eight multiply by one क्या आता है हमारा? एट आता है, ठीक है ना। सो, उसके बाद हम देखते हैं nine. Place value of nine is nine multiply by ten. हमने ऐसा क्यों किया? क्योंकि जो नाइन है वो कौन सी प्लेस पे है? टेंस प्लेस पे है। सो हमने क्या किया? Nine multiply by ten equals to ninety. ऐसे हम क्या देखते हैं? हमारी प्लेस वैल्यू देखते हैं। तो मैं यहाँ लिख सकती हूँ, सबसे पहले हम यहाँ पे देखते हैं two. So two multiply by one tens hundred thousand ten thousand, कौन सी प्लेस पे वो? टेन थाउजेंड। सो इसकी जो हमारी प्लेस वैल्यू है वो क्या आएगी? Twenty thousand. Place value of two is twenty thousand. Okay, ऐसे ही हम क्या करते हैं, सभी प्लेस वैल्यूज को देखते हैं। Then place value four is, four is place value four, place value four क्या हो जाएगी हमारी? Four multiply by one tens hundred thousand, क्या आ जाएगा यहाँ पे? Thousand. Then four thousand. Place value four is four thousand. Next one is six. Six कौन सी प्लेस पे हमारा? One tens hundred, hundred place पे। Then six multiply by hundred, so क्या आया हमारा? Six hundred. देन हम क्या देखते हैं? नाइन। नाइन कौन सी प्लेस पे है? One tens. Then nine multiply by ten equals to nine multiply by ten कितना होता है? Ninety. And last one is eight. So eight multiply by one equals to eight. So इससे हमने क्या देखा? हमने इससे ये देखा कि जो फेस वैल्यू होती है वो तो हमें जिस डिजिट की फेस वैल्यू पूछी जाती है वही डिजिट उसकी क्या होती है? Face value. वही अगर हम बात करते हैं प्लेस वैल्यू, तो प्लेस वैल्यू में क्या होता है? डिजिट लिखते हैं हम और डिजिट को किससे मल्टीप्लाई करते हैं? वैल्यू ऑफ प्लेस, जो जिस प्लेस पे वो होते हैं ना उसकी वैल्यू से हम मल्टीप्लाई करते हैं। जैसे मैंने आपको यहाँ पे एग्जांपल बताया। ओके, सो हमने क्या देखा यहाँ पे? Face value and place value. Okay, now अब हम क्या देखते हैं? देखो एक्सपेंडेड फॉर्म। एक्सपेंडेड फॉर्म क्या होता है? ये जो नंबर है मैंने इसको एज इट इज लिखा। ओके, अभी मैं क्या लिखती हूँ, देखो ये मेरा नंबर, मैंने क्या लिखा? Two four six nine eight, यही नंबर मैंने आप लोगों को बताया। अब हम क्या करेंगे, देखो ये कौन सी प्लेस पे है हमारा? वंस प्लेस पे, तो मैं इसको क्या लिख सकती हूँ? एट। इसको मैं क्या लिख सकती हूँ? एट। देन नाइन, नाइन कौन सी प्लेस पे? वंस टेंस, तो मैं इसको क्या लिख सकती हूँ? Ninety, because nine multiply by ten equals to ninety. So मैं इसको लिख सकती हूँ नाइन्टी। यहाँ क्या आया हमारा? नाइन्टी। ओके, देन सिक्स कौन सी प्लेस पे है? वन टेंस हंड्रेड, सो ये क्या हो गया हमारा? सिक्स हंड्रेड। हमने यहाँ पे क्या लिखा? सिक्स हंड्रेड, ये हमारा आया सिक्स हंड्रेड। देन अब क्या है? One tens hundred thousand, four कौन सी प्लेस पे है? फोर थाउजेंड पे, तो हम क्या लिख सकते हैं? फोर थाउजेंड। मैंने यहाँ पे लिखा फोर थाउजेंड।
फोर थाउज़ेंड आ गया हमारा यहाँ पे। ओके सो अब यहाँ पे क्या आएगा हम लोग का two one tens hundred thousand ten thousand two multiply by ten thousand देखो हमने यहाँ लिखा ना one tens hundred thousand ten thousand तो इसको हम क्या बोलेंगे? ट्वेंटी थाउज़ेंड तो मैंने यहाँ पे क्या लिखा? ट्वेंटी थाउज़ेंड ये हमने इसको लिखा। हमने ये क्या लिखा? नंबर्स में लिख नंबर्स में थोड़ी लिखा, हमने किसमें लिखा ये? वर्ड्स में लिखा। ये क्या हुआ देखो ones eight multiply by one eight then ones tens tens पे है तो nine multiply by ten equals to ninety then six है six multiply by hundred six hundred four thousand and twenty thousand ऐसे हमने ये लिखा। अब इससे हम लोग नंबर नेम भी लिख सकते हैं ओके और हम लोग इससे एक्सपेंडेड फॉर्म भी लिख सकते हैं। नंबर नेम मैंने आपको बताया था अभी स्टार्टिंग में बोला था, अभी ये देखो ट्वेंटी थाउज़ेंड फोर थाउज़ेंड दोनों सेम पीरियड में so twenty four thousand six hundred ninety eight and expanded form twenty thousand twenty thousand plus क्या आएगा? फोर थाउज़ेंड प्लस फिर क्या है हमारे पास? सिक्स हंड्रेड देन हमने क्या लिखा? Six hundred plus ninety plus eight ये हमने क्या किया? एक्सपेंडेड फॉर्म में लिखा। ओके हमने आज क्या क्या देखा? Face value place value expanded form okay so thank you अगर बेटा आप लोग को ये जो वीडियो ये समझ में आया तो आप लोग इसको लाइक कीजिएगा सब्सक्राइब कीजिए सब्सक्राइब कीजिएगा और अगर आपको ऐसे ही और वीडियोस देखने हैं तो बेल आइकन को ज़रूर दबाइएगा। Okay thank you.